कि आउज बिल्लाहिमिने शेखवान रर्जीम बिस्मिल्लाहिराह्मान रहीम क्या आद दोस्तों स्टूडन्स व्योर्ज अमीद करते हैं सब खारिये से होंगे पिछली वीडियो में हमने फॉरेक्स ट्रेटिंग के बारे में बेसिक से सीखा था अब कि फॉरेस्ट ट्रेटिंग के बारे में बेसिक सा नौलज हमने गेन किया था तो काफी दोस्तों ने सीख लिया हो गाँ उससे किस तरह हम ने ये इसका स्टार्ट लेना है तो पिछली वीडियो में हमने थोड़ा सा इसके बारे में इंट्रोडक्शन करा दिया था पेर हमने चूज कर लिये थे कि कौन कौन से पेर हमने यानि के ट्रेड करनी है और आज की हम वीडियो में कोशिश करेंगे कि काफी ज्यादा इसको हम कंप्लीट सीख लें पॉइंड कर लें बेशिगिन पेसिक स्थाड़ देगा करते हैं क्या चीज शुट करते हैं कर दें कि तोड़ा सा काफी अमीद करते हैं किश है कि फोरक्स ट्रीडिंग पता चले गया कि किस तरह क्या चीज़ है पिछली वीडियो में देख लिए हमने जिसमें नहीं देखा वो देख लिए आज हमने शुरू करना है कि उससे नेक्स स्टप क्या होता है हमने पता चल गया फोरेस्टेडिंग अब क्या किस तरह इसको हमने इस्तमाल करना यूज़ करना तो बेसिकली कि ट्रेडिंग होती है किसी प्लेट फारम के जगा जहां पर हम ट्रेडिंग करते हैं कोई भी चीज़ हम खरीदे हैं या लेते हैं बेचते हैं सेल करते हैं इसको तजारत करते हैं और किसी जगा पर यह सारी चीज़ें हो रही होती हैं उसको एक प्लेट फारम बोलते हैं ज रिदना और बेचना इसी को हम बोलेंगे बाए कोई यहां पर बेच रहा होता है कोई शेल कर रहा होता है यह वाली जगह जो है इसको बोलते हैं मार्किट यह जहां पर सारा प्रोसेस हो रहा होता है उसको बोलते हैं मार्किट तो यह हमारी मार्किट होगी इसको अब नेक्स हम मार्किट बोलेंगे जहां पर हम काम करना है मार्किट में वायर होते हैं और सेलर होते हैं वायर खरीदार होते हैं सेलर बेचने वाले होते हैं तो यह सारा प्रोसेस जगह पर आधा इसको MR बोलते हैं कि युव कि यह प्रेडिंग की मार्किट है हमने परिदीना पर्षियल कना है तो इस मार्किट में गट मीश्क में तो अब हमने किस चीज़ को देख के KуляThe किस चीज को देके बाह करना है कि उसका तरिका तरyba마 है उसके लिए हमने मार्किट में दो तरह के कि ट्रेम्ड चल रहे होते हैं एक होता है अब कि अब में उटायर तरहा है कि जहां पेरी दार आ रहे होते हैं और एक ट्रेंड होता है साइडवे जहां पे ना खरीदार है ना बाहर है यह निके मार्कीड साइडवे है डाउं ट्रेंड है यहां पे सेलर आ रहे हैं यह सारी मार्कीड है इस जगह पे तीन काम हो रहे होते हैं यहां तो मार्कीड बाय हो रही होती है उपर को जा रही होती है यहां मार्कीड साइडवे में वरका रही होती है ना खरीदार आ रहे है ना बाहर आ रहे है ना बाहर का इंट्रेस्ट है खरीदने में ना सेलर का इंट्रेस्ट है बेचने में तो मार्कीड साइडवे चल रही होती है तो अगर सेल हो रही हो मार्कीड डॉन जा रही हो तो तरह तरह के प्रोसेस हो रहे होते हैं अच्छा अब हमने ये देखना है कि मार्कीट में जो बाहर और सेलर किस चीज़ से रिब्रेजन्ट हो रहे होते हैं जो बाहर और सेलर को कैंडल से रिब्रेजन्ट किया जाता है जो कैंडले बाले होती हैं मार्कीट में जैसे के ये कैंडल है यह मार्किट में केंडल से रिप्रिजेंट हो रहे होते हैं बायर और सेलर तो यह केंडल से बायर और सेलर रिप्रिजेंट होते हैं जब यह केंडल बनती है तो हमें पता चलता है कि इधर बायर है और इधर सेलर रहे है जब मार्किट बाय हो रही होती है बायर है तो यह अप अगर केंडल वाइड बने तो यह बायर होता है और अगर केंडल ब्लैक बने तो यह बायर होता है मारिकीट में अगर अप्टरेंड होगा तो बायर हो तो वाइड कंडल से आ रहे होते हैं अगर सेल हो रही होती है तो ब्लैक कंडल से आ रहे होते हैं मार्कीट ताइम यह कंडले टाइम फ्रेम के साफ से बनती हैं मार्कीट में टाइम यह कंडले टाइम फ्रेम के साफ से बनती हैं के साफ से कैंडलें चाले दी होती हैं अगर हमने एक मेंट का टाइम फ्रेम स्लेक्ट किया तो वो कैंडल एक मेंट की होगी अगर पांच मेंट का टाइम फ्रेम हुमने स्लेट किया तो वो केंडल जो बनी होगी सामने नदर आ रही होगी एक केंडल कि फ Magic इसी तरह 15 मेंट की पर 20 मिनट की ऐग गेंटर की 4 गेंट की डेली की विख़ी दिमांट न जितना ताइम फरींग ऐऊंट करेंगे उतर ऑप्ष्न होता है उतर क्लिक करेंगे करेंगे तो वह तेंट करने किटे के जाया औरकच नयुम बनी होगी वह थे ने करेंगेब अच्छा कैंडलेंग छोटी बड़ी साइज में बनती है यह जो कैंडल है इसके तीन पार्ट होते है यह कैंडल है यह इतनी जगा इसकी बड़ी है विए जिसको शाड़ो बोलते हैं यह बड़ी को मैंब बनी होए इसको प्राइस भी बुलते हैं केंडल तो बोलते हैं या इसकी बाड़ी को प्राइस बोलते हैं जितनी उसकी बाड़ी बनी होगी उसको प्राइस भी बोलते हैं जो उपर विक बनी होगी उसको शाड़ो बोलते हैं नीचे बनी होती है साइज चोटा बढ़ाता है यह सारी चीज़ें आपको डेटेल से एक् ब्लैक अंडल भी हो सकती है यह ब्लैक अंडल की यही सेम सिच्वेशन है इतना मैं समझ आगया हम अगली दिए ओमें अब केंडल को डिटेल से पढ़े एकांडल किस किसम की होती है कितनी होती है कιंडल के कहुण क्युक्ण कौन से कड़ल है वह अगली वीडियो में इसको आप समझ लें सीख लें बहुत इजी है इंशाला आप मकमल आपको सखा दें तो वीडियो को लाइक शेर कर दें तो नाक्स्ट वीडियो में मिलते हैं कैंडल की टाइप्स के साथ तो उसके वक्त के लिए अजयादत दीजिए अलाव